सनातन धर्म में मनुष्य के पूरे जीवन काल में सोलह संस्कार बताए गए हैं, जिनमें से मुंडन संस्कार भी मुख्य संस्कार है। हिंदू धर्म में मुंडन की परंपरा बहुत पहले से चली आ रही है। किसी भी शिशु का मुंडन संस्कार ज़्यादातर पवित्र धार्मिक स्थलों पर किया जाता है। माता के गर्भ से जन्म लेने के पश्चात शिशु के सिर के जो बाल होते हैं, उन्हें हटाने को मुंडन संस्कार कहा जाता है। मुंडन संस्कार करवाने के पीछे भी कई मान्यताएं और तर्क हैं। नवजात शिशु का मुंडन संस्कार के पीछे धार्मिक ही नहीं, वैज्ञानिक कारण भी माना जाता है। तो चलिए जानते हैं मुंडन संस्कार के धार्मिक और वैज्ञानिक कारण। हिंदू धर्म में क्यों किया जाता है मुंडन संस्कार? हिंदू धर्म में शास्त्रीय मान्यताओं के अनुसार बच्चे का बल, आरोग्य, तेज को बढ़ाने और गर्भावस्था की अशुद्धियों को दूर करने के लिए मुंडन संस्कार एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कार है। मुंडन संस्कार करवाने के पीछे पौराणिक मान्यता है कि इससे शिशु की बुद्धि पुष्ट होती है, जिससे बौद्धिक विकास सही से होता है। इसके अलावा माना जाता है कि गर्भ के बालों का विसर्जन करने से बच्चे के पूर्व जन्मों के शापों का मोचन हो जाता है। मुंडन करवाने के पीछे वैज्ञानिक कारण। नवजात बच्चे का मुंडन करवाने के पीछे यह तर्क दिया जाता है कि जब बच्चा जन्म लेता है तब उसके बालों में बहुत से कीटाणु और बैक्टीरिया होते हैं और सिर की त्वचा में गंदगी भी होती है, जिसकी सही प्रकार से सफाई करने के लिए उन बालों को हटाया जाता है। जन्म के कितने समय बाद करवाते हैं मुंडन? शिशु के जन्म लेने के बाद एक वर्ष से तीन वर्ष या कुल परंपरा के अनुसार पाँचवें अथवा सातवें वर्ष में मुंडन संस्कार कराए जाने की प्रथा है। इसके अलावा कुछ लोग शिशु के सवा माह पूर्ण हो जाने के बाद जब धार्मिक स्थल पर लेकर जाते हैं तभी मुंडन करवा देते हैं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।